इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है संकलन परिपथ में ज्ञात कीजिए। यहाँ पर हमें दो पॉइंट दे रखे हैं, इन दोनों पॉइंटों को हमें यहाँ पर निकालना है। पहला यहाँ पर पॉइंट है परिपथ का कुल प्रतिरोध, दूसरा पॉइंट है परिपथ में प्रवाहित कुल धारा। और यहाँ पर हमें डायग्राम दे रखा है, इसी परिपथ में हमें वैद्युत धारा भी निकालनी है और कुल प्रतिरोध भी निकालना है। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि ये क्वेश्चन हमारा 2017 में आ भी चुका है और ये क्वेश्चन हमारा चार नंबर के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस तरह का एक ना एक क्वेश्चन हर साल आता रहता है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आपको करना आना चाहिए कि अगर ऐसा क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आ जाए तो हम उसको कैसे करेंगे। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत आसान होते हैं, बस आपको यहाँ पर समांतर क्रम और श्रेणी क्रम पता होना चाहिए। अगर ये आपको पता होगा तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आप आराम से कर लेंगे। तो जिन स्टूडेंट को श्रेणी क्रम और समांतर क्रम आता है तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन लेकिन जिन स्टूडेंट को ये नहीं आता तो वो टेंशन ना ले, अभी मैं उनको आगे वीडियो में समझा दूंगा और आपकी समझ में आ जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले आकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब आगे देखते हैं हम इस क्वेश्चन के सोल्यूशन को। सबसे पहले जो हमें क्वेश्चन में दे रखा होगा उसको हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। क्वेश्चन में हमें एक प्रतिरोध दे रखा है पांच ओम का आर वन और एक दूसरा प्रतिरोध दे रखा है हमें आर टू पंद्रह ओम और तीसरा प्रतिरोध दे रखा है हमें आर थ्री तीस ओम और हमें यहाँ पर विभवांतर दे रखा है तीन वोल्ट। और जो हमें यहाँ पर ज्ञात करना है उसको भी लिख लेंगे। हमें यहाँ पर कुल प्रतिरोध निकालना है यानी कि आर की वैल्यू, और यहाँ पर हमें कुल धारा भी निकालनी है यानी कि आई की वैल्यू। तो ये सारी वैल्यू को आप ध्यान रखना। पहले मैं आपको डायग्राम में समझा देता हूँ कि इस क्वेश्चन में हम आगे क्या करने वाले हैं, इस क्वेश्चन को आगे हम किस तरीके से करेंगे वो पहले यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। तो इसके पहले पॉइंट में यहाँ पर हमें कुल प्रतिरोध निकालना है, तो इसको हम कैसे निकालेंगे वो मैं यहाँ पर आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर जो मैं प्रतिरोध दे रखा है आर टू और जो यहाँ पर हमें प्रतिरोध दे रखा है आर थ्री, इन दोनों को हम समांतर क्रम में जोड़कर इनका एक तुल्य प्रतिरोध ले लेंगे आर डैश, जिसको हम यहाँ से निकाल लेंगे। उसके बाद में ये जो हमारे पास आर वन है और जो इनका तुल्य प्रतिरोध आएगा आर डैश, उनको श्रेणी क्रम में जोड़कर यहाँ से भी हम एक तुल्य प्रतिरोध निकाल लेंगे आर, जो कि हमारा परिपथ का कुल प्रतिरोध हो जाएगा। अब ये सब हम कैसे करेंगे वो मैं आपको आगे कैलकुलेशन में समझा देता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर लिख देंगे कि आर टू व आर थ्री को समांतर क्रम में जोड़ने पर तो इनका जो तुल्य प्रतिरोध होगा वो कितना हो जाएगा हमारा आर डैश। अब समांतर क्रम में कैसे जोड़ते हैं उसके लिए क्या फॉर्मूला होता है वो मैं आपको आगे बता देता हूँ।
तो समांतर क्रम का फॉर्मूला आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा, वन अपॉन आर डैश बराबर one upon R two plus one upon R three. ये हमारा समांतर क्रम के लिए फॉर्मूला बन जाएगा। अब यहाँ पर हमारे पास are to और आर थ्री की वैल्यू दे रखी है, दोनों की वैल्यू को रखकर यहाँ से हम आर डैश की वैल्यू को निकाल लेंगे। Are to की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर हमारे पास पंद्रह ओम, आर थ्री की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास तीस ओम। यहाँ पर हम इनका एलसीएम ले लेंगे, आ जाएगा तीस, यहाँ पर हो जाएगा दो और प्लस एक, दो और एक हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास तीन और तीस हमारा अपॉन में चल ही रहा है, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा वन अपॉन आर डैश बराबर होगा तीन बटे तीस के। अब हम यहाँ पर इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर कर यहाँ से आर डैश की वैल्यू को निकाल लेते हैं। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई कर कर हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर थ्री इंटू आर डैश बराबर तीस। तो यहाँ पर हमारा आर डैश होगा, इस बात का आप ध्यान रखना, आर वन नहीं होगा। तो ये हमारा क्या होगा, डैश। इसी तरीके से तो हमें यहाँ पर आर डैश की वैल्यू को निकालना है, तो तीन जो हमारे पास मल्टीप्लाई में है उसको हम डिवाइड में ले जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा आर बराबर तीस बटे तीन, तीन से हम तीस को काट देंगे दस बार। अब ये हमारे पास आर डैश की वैल्यू आ चुकी है। अब हम इसको आर वन के साथ में श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे, जिससे हमारे पास परिपथ का कुल प्रतिरोध आ जाएगा। वो देखते हैं हम इसमें आगे। तो इसको भी मैं यहाँ पर चित्र से समझा देता हूँ। यहाँ पर तो हमारा था ही एक प्रतिरोध पाँच ओम का, और यहाँ पर थे हमारे पास दो प्रतिरोध, जिनको हमने समांतर क्रम में जोड़कर यहाँ पर एक प्रतिरोध बना लिया है आर डैश, जो कि हो चुका है हमारा दस ओम। अब हम इन दोनों ही प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़कर एक तुल्य प्रतिरोध निकाल लेंगे आर, जो कि हमारा पहले पॉइंट का आंसर भी हो जाएगा। अब इसको हम कैसे करेंगे वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ पर लिख देंगे आर वन व आर डैश को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर इनका जो तुल्य प्रतिरोध होगा वो कितना हो जाएगा हमारे पास आर। और जब हम इनको श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो वो इस तरीके से जोड़ते हैं, आपको फॉर्मूला यहाँ पर दिख ही रहा होगा, आर बराबर हो जाएगा R one plus R dash. R one की वैल्यू हो जाएगी पाँच और आर डैश की वैल्यू हो जाएगी दस। तो यहाँ पर हमारे पास आर की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह ओम, ठीक है। तो ये हमारे पास परिपथ का कुल प्रतिरोध आ चुका है, क्योंकि जो इसका दूसरा वाला पॉइंट था उसमें हमें परिपथ की कुल वैद्युत धारा निकालनी थी, तो उसके लिए हमें यहाँ पर प्रतिरोध की जरूरत पड़ती, इसलिए हमने पहले यहाँ पर प्रतिरोध को ही निकाल लिया है। अब ये जो हमारे पास प्रतिरोध आया है आर बराबर पंद्रह ओम, इसको आप याद रखना, इसकी अभी हमें आगे जरूरत पड़ने वाली है जो हम वैद्युत धारा को निकालेंगे।
तो यहाँ से हमारे इसके दूसरे पॉइंट का सोल्यूशन स्टार्ट हो जाएगा। तो वैद्युत धारा को निकालने के लिए यहाँ पर हमारे पास एक फॉर्मूला होता है V बराबर आई आर. तो यहाँ से हमें आई की वैल्यू को निकालना है तो आर को हम डिवाइड में ले जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास फॉर्मूला बन जाएगा आई बराबर होगा V upon R. V की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर तीन और आर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर पंद्रह। पंद्रह से हम तीन पर भाग कर देंगे तो आई की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर आ जाएगी जीरो पॉइंट टू एम्पियर। तो ये हमारे पास परिपथ में कुल धारा हो जाएगी आई बराबर जीरो पॉइंट टू एम्पियर। तो दोनों पॉइंटों को हम यहाँ पर आंसर निकाल चुके हैं और उनको हम लास्ट में एक जगह लिख भी देंगे, जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। कुल प्रतिरोध आर बराबर हो जाएगा पंद्रह ओम और कुल धारा आई बराबर हो जाएगा जीरो पॉइंट टू एम्पियर। यही हमारे इन दोनों पॉइंटों के आंसर हो जाएंगे। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन था, बस इसमें आपको श्रेणी क्रम और समांतर क्रम पता होने चाहिए। अब जिन स्टूडेंट को श्रेणी क्रम और समांतर क्रम समझ में नहीं आता था, इस वीडियो को देखकर आपकी समझ में आ गया होगा। और अगर इस क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना। और अगर आप इसी तरीके के और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से देखना चाहते हो तो मैंने इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें आपको सारे के सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, चाहे वो हमारे एक नंबर वाले हों, दो नंबर वाले हों या फिर तीन या चार नंबर वाले हों। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उस प्लेलिस्ट को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।